नमस्कार दोस्तों मैं हूं आमेद और आप सीख रहे हैं Photoshop का Complete Course वे भी Certificate के साथ अगर आपको नहीं पता कि ये Photoshop Course करने के बाद आपको Certificate कैसे मिलने वाला है तो Certificate कैसे मिलेगा इस चीज का जो वीडियो है उसका लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे दिया है आप उस वीडियो को जा करके जरूर देखिएगा और साथी साथ आप इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अपने दोस्तों में इस course को जरूर से शेयर करिएगा तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं So students, आज की ये वीडियो बहुत ही जादा इंटरस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि जो ये हमने last class के अंदर ये thumbnail बनाया था, एक तरिके का banner बनाया था इस banner को हम billboard के उपर कैसे place कर सकते हैं मतलब by the way आप ये सोचिए कि अगर इस banner को ये फिर अगर इस thumbnail को जो बड़ा सा billboard होता है अगर उसके उपर लगाया जाए तो एक कैसा दिखने में लगेगा वही चीज आज की इस वीडियो के अंदर हम Photoshop के अंदर मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ और आपको सिखाने वाला हूँ तो सबसे पहले हमें क्या-क्या यहाँ पर चाहिए होगा सबसे पहले तो आपको banner चाहिए जो की हमने पिछले class में बनाया था वो banner हमारे पास यह पढ़ाई हुआ है और हमें एक और photo चाहिए billboard की जहां पर हम इस photo को वहाँ पर लगाएंगे तो जो billboard की photo है आप इस तरीक से free pick वाली website पर आकर search कर लिजेगा horizontal banner mock-up ठीक है इस तरीक सब search करेंगे तो आपको इस तरीक से कई साए billboards यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे तो आपको जो पसंद आया आप जिस पर लगाना चाहते है अपना banner आप वो वाला जो billboard है उसे download कर लिजेगा फिलाल मैंने यह जो देख रहे है ने music party वाला यह वाला मैंने download करके रखा हुआ है ठीक है तो चलिए मैं इसको इसमें अपने photoshop के अंदर insert कर लेता हूँ double click करूँगा और मैंने इसे downloads में रखा हुआ है billboard यह रहा open करता हूँ तो दिखें यह रहा open हो गया और यह full hd image है actually में वह भी थोड़ा zoom out हो रखा है इस वेसे थोड़ा सा ऐसा blur दिख रहा है आपको ठीक है और इस वाले banner को इस billboard पर लगाना इसके अंदर बहुत ही असान है बहुत ही ज्यादा असान ठीक है क्या करना है कुछ नहीं simple इसको आपने ऐसे उठाना है drag and drop कर देना है इतना करने के बाद आप इसे fully screen में कर लिजे और थोड़ा सा अपने आप banner को इस तरीक से zoom out कर लिजेगा ठीक है जूम कर लिजेगा अब simply आपको यहाँ पे इसे इसके अंदर लगाना है फिट करना है ठीक है अभी तो simple आप ऐसे छोड़ दो के तो अच्छा नहीं दिख रहा एकदम simple इस पर fit करना है कैसे fit होगा ज़े धिहां से देखेगा simple से आपको क्या करना है control के साथ T बटन दबाना है क्या control के साथ T बटन किसको select करके अपने इस banner को select करेगे तो मैं control T बटन दबाता हूँ देखे दबा दिए control T, control T दबाने से क्या होगा यहां पर हमें इसको छोटा बड़ा करने को जो option है यह मिल गया ठीक है अब simple आप क्या करिए यहां पर control का बटन दबा के रखिए ठीक है कौन सा बटन दबाएंगे control का बटन दबा के रखिएंगे और जो इसके corners देखने हैं जैसे यह corner तो इस corner को इससे मिला दीजिए ठीक है जैसे मैं control का बटन दबाता हूँ और इस corner को पकड़ता हूँ और मैं इस corner को इस corner से ऐसे मिला देता हुँ ठीक है और यह सब जो काम आप कर रहे हैं इसको आप जूम कर लिए जितना हो सके उतना जूम करें के करेंगे तो काफी असानी से हो जाएगा देकिए मैंने कंट्रोल के साथ इसको यहां पर इस तरीक से लगा दिया ठीक है इसके बाद हमें क्या करना है जो यह दूसरा इसको भी कंट्रोल के साथ पकड़ेंगे और इसको नीचे मैं लेके आता हूँ जहां पर बिल बोर्ड का उपर का हिस्सा है यह दिखिए मैं इसे नीचे लेके आ रहा हूँ और इसको कंट्रोल के साथ मैं इस तरीक से यहां पर अटैच कर देता हूँ तो दिखिए यहां प पकड़ेंगे और यहाँ पर ऐसे set कर देंगे ठीक है तो देखिए यहाँ पर यह लग गया कुछ इस तरही किसे थोड़ा समय और उपर कर देता हूँ इसको इस तरह से ठीक है तो इतना यह ठीक हो गया अब simply नीचे हम इसे पकड़ेंगे और थोड़ा से मैं इसे zoom out कर लेता हूँ control minus करके और control button दबाऊंगा और यहाँ इस corner को पकड़ूंगा और इसको यहाँ set कर दूँगा यहाँ ठीक है कुछ इस तरह से बागी zoom करके एक बार देख लेता हूँ सही से set हुआ यह नहीं फिलाल सही से set हो गया है बस इतना ही करना था आपको और यहाँ पे जो check का button है इसको click कर दीजे बस आपने इतना कर दिया तो अब क्या हो गया जो यह हमने बनाया था न banner वो इस billboard पे set हो चुका है देखना चाहते हैं आपकी कैसा दिख रहा है तो simple देखें मैं control के साथ zero button दबाऊंगा एकदम fit in window के लिए तो मैं control zero button यहाँ पे press करता हूँ और यहाँ पे देखें billboard पे हमने अपना जो banner बनाया था वो इस तरही के से यहाँ पे लगा दिया है अभी इसके अंदर थोड़ा साफ नहीं दिख रहा होगा आपको एक काम करते हैं इसको save कर लेते हैं फिर open करके देखते हैं कैसा दिख रहा है वैसे तो बहुत ही interesting सा दिख रहा है एकदम realistic लग रहा है मैं आपको एक चीज recommend करना चाहूँगा यहाँ पे जैसे कि अगर आप अपने client के लिए कोई banner वगरा बना रहे हैं ठीक है तो आप क्या करिए ना उनको उनके banners को इस तरह किसे billboard के उपर ऐसे लगा के उनको दिखाईए ठीक है इससे क्या होगा कि उनको जो real life experience चो होता है वो देखने को मिलेगा मतलब कि वो अपने banner को print होने से पहले ही वो एक banner के उपर लगा हुआ है billboard के उपर लगा हुआ देखेंगे तो जिससे कि उनको पता चलेगा कि जब मेरा ये banner real में print होके आएगा और लगेगा billboard के उपर तो वो कैसा दिखेगा ठीक है तो देख लिजए ये कुछ इस्ता हीगा कि दिख रहा है चलेए मैं इससे पहले save कर लेता हूँ save as कर लेता हूँ desktop location पे ही और jpeg format में save कर देता हूँ यहाँ पे ठीक है और ok button प्रेस कर लेता हूँ तो simple save हो गया होगा आजेए यहाँ पे यह देखिए यह धा photo open करता हूँ और यहाँ देखिए एकदम fully realistic एकदम full HD quality में आपको यह देख रहा होगा और कितना perfect look आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है ठीक है तो उमीद करता हूँ कि आपको यह चीज सही से समझ में आ गया होगा लग रहा है ठीक है और आप चाहें तो मैंने आपको बता ही दिया था कि आप जैसा चाहें वैसा billboard यहाँ से download कर सकते हैं ठीक है मैं आपको एक mock-up के बारे में बता देता हूँ यह mock-up क्या चीज है ठीक है mock-up actually इस तरीके की file ही होती है जहाँ पर आप अपने बनाएवे banners को test कर सके लगा करके ठीक है तो देखें मैंने यहाँ पर banner mock-up लिका तो यहाँ पर banner वाले इस तरीके से billboard आ गया है ठीक है अगर मैं यहाँ पर लिखता है visiting card mock-up ठीक है तो वहाँ पर क्या होता है visiting card वाले mock-up आपको दिख जाते है मतलब जैसे कि आपने by the way photoshop के आंथे visiting card by the way आपने design किया क्योंकि जैसे जब आप banner design कर सकते हैं तो visiting card भी आप design करी लेंगे क्योंकि उसमें भी same चीज है और इसमें भी same चीज है तो आप किसी के लिए visiting card बना रहे हैं तो आप visiting card mock-up लिख दीजेगा देखें मैं लिखी के दिखाई देता हूँ तो इसमें लिखा visiting visiting card mock-up ठीक है तो देखें यहाँ पर visiting card के mock-ups आगए मतलब अगर आपका जो visiting card है जब print out निकलेगा तो वो कैसा देखेगा तो इस तरीके का देखो जैसे यही वाली photo देखो इसके अंदर simple आप क्या करना कि जो आपने visiting card बनाया होगा आप उसको यहाँ से लेकि यहाँ तक इस पर डाल देना जैसे कि हमने billboard पर डाला अपने banner को वैसे ही इसके उपर visiting card के design को हम डाल देंगे ठीक है तो जिससे उसे पता चल पाएगा जब मेरा card print होके निकलेगा तो कैसा देखने वाला है ठीक है तो उमीद करता हूँ कि आपको यह video सही से समझ में आया होगा और यह video आपको काफी जादा interesting लगा होगा सो इस video को आप अभी के अभी like कर दीजे और अपने friends में इस video को चरूँ share करिएगा सो चले मिलते हैं next video में नए topic के साथ so thanks for watching our video have a nice day